हेलो गाइस वेलकम टू माई चैनल आज हम स्लेप्स का बहुत इजी डिजाइन बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने एक फैब्रिक ले लिया है जिसकी लंबाई मैंने 18 इंच ले हैं हमें अपनी स्लेप्स की प्रॉपर लंबाई से 4-5 इंच मार्जन ज्यादा लेना है अब मैं इस फैब्रिक को उल्टा करके रखूंगी और इसकी मोरी के साइड दो इंच पर निशान लगाऊंगी निशान को लगाने के बाद इसकेल की हैल्प से लाइन को मैं बना लूँगी लाइन को बनाने के बाद अब मैं इस स्लिप्स के फैब्रिक को बीज से फॉल्ड करके रखूंगी और फिर हम इसके लाइन पर दो इंच की दूरि पर निशान लगा लिये हैं और फिर जो निशान 2-2 उंच की दूरि पे लगाए हैं उनको नीचे की तरफ मैंने लाइन बन और फिर हम इसको दो इंच की लाइन तक कट करेंगे तो सब को हम उपर की लाइन तक कट कर लेंगे और फिर इस फैब्रिक को मैं उल्टा करके ही रखूंगी और फिर जो हमने कट लगाए है उसको हमें इस तरीके से फोल्ड करना है थोड़ी से स्लाई लगाने के बाद दूसर भी फोल्ड कर देना है जैसे हमने पहले किया था इस तरीके से हमारी ट्राइंगल बनके रेडी हो गया है तो हम दूसरे कट में था करेंगे और आप पेहले कि तरह ही फोल्ड करेंगे और फिर इस्सारे हम पिषर ऊअवे Olik करेंगे और फिर हम इसके चाहिए सारे ट्राइंगल हमारे बन के रेडी हो गए है करें हम फैब्रिक को आधा इंच से ज्यादा फैब्रिक को उपर की तरफ करके एक भूट की सिलाई लगाते हुए पिंटेक्स को रेडी करेंगे फिर इसी तरीके से आदा इंच से जादा फैबरिक उपर की तरफ करेंगे और फिर एक भूट की पिंटेक्स और रेडी कर लेंगे इस तरीके से हम पांच पिंटेक्स रेडी करेंगे तो हमने पांच पिंटेक्स बना ली है तो पहले हम बीच में मिलकुल सीधा निशान लगाएंगे और फिर हम पिंटेक्स को उपर की तरफ करते हुए इस पे सलाई लगा लेंगे फिर हम इस सलाई को नीचे की तरफ लगाते हुए धागे को कट कर लेंगे फिर बीच वाली Pintex से 2 इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे अब इस साइड हम Pintex को नीचे की तरफ करते हुए सलाई लगाएंगे बीच वाली Pintex में हमने उपर की तरफ करते हुए सलाई लगाई थी अब हम नीचे की तरफ करते हुए पिंटेक्स को सलाई लगाएंगे इसको भी हम धागे के कट कर लेंगे और हम इधर साइट की पर दो इंच का निशान लगाते हुए पिंटेक्स को नीचे की साइट करते हुए सलाई लगाएंगे एक Pintex को ऊपर की तरफ करते हुए स्लाई लगानी है दूसरी को नीचे की तरफ करते हुए स्लाई लगा लेनी है इसी तरीके से हम सारी Pintex को रेडी कर लेंगे इसके बाद अब हम इस फैब्रिक को फोल्ड करते हुए नापेंगे तो हमारा 14 इंच बचाए मतलब 18 इंच हमने इसकी लंबाई ली थी और हमारी 14 इंच इसकी लंबाई बची है इसके बाद हम दोनों को अपने अकॉर्डिंग निशान लगाते हुए स्लेप्स को कट कर लेंगे और फिर मैंने कुछ मोती ले लिये हैं वाइट कलर के अब हम इसके ट्राइंगल शेप के कोनों पे इन मोतियों को गिलू से लगा देंगे आप चाहें तो आप सुई से भी लगा दें इसको इसके बाद डिजाइन बनके हमारा रेडी हो गया है आप इस डिजाइन को स्लीप्स में ट्राउजर किसी में भी ट्राइ कर सकती है अगर आपको पसंद आया है वीडियो को लाइक शेयर करेंगे तो